फाइरिंग करने वाले गरफतार हो गए हैं गुजरात के भुझ से ये बड़ी गरफतारी हुई है मुंबई क्राइम ब्रांच ने गिरफतार किया है आरोपियों के नाम विक्की गुपता और सागर पाल बताया जा रहा है गुजरात के भूच से हुई है गिरफतारी मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम ने ये गिरफतारी की है विक्की गुपता और सागर पाल है आरोपी जिन्हें गिरफतार किया गया है सल्मान खान के घर के बाहर फारिंग करने वालों को गिरफतार किया गया और देखिए जैसे ही ये खबर आई कि सल्मान खान के घर गालेक्सी अपार्टमेंट के बाहर फारिंग हुई है उसके बाद सुरक्षा कड़ी कर दी गई थी और पुलीस जार्ज में जुट गई थी जिसके बाद आप आरोपियों के गरफतारी हो गई है गुजरात के भुज से ये गरफतारी हुई है खुद मुख्यमंतरी एकनाच चिद्दे ने सल्मान खान से फोन पर बात चीत कि थी उन्हें आश्वासन दिया सुरक्षा का भरोसा दिया लगातार पुलीस जार्ज कर रही थी और अदेखे मुंबई क्राइम ब्रांच को ये का भी मिली है विकी, गुपता और सागरपाल बताए जा रहे है ये आरोपी जिन्होंने फाइरिंग को अंजाम दिया और इन दोनों को ही गुजरात के भुज से घरफतार किया गया है अब देखे गिरफतारी हो चुकी है, पूछताच की जाएगी, पामले में आगए अक्शन लिया जाएगा पूछा जाएगा क्या अखिरकार सल्मान खान के घर के बहार फाइरिंग क्यों की गई थी, क्या था इसके पीछे मकसद क्या इन दोनों आरोपियों के साथ क्या पूरा गैंग है या फर सर्फ ये दो ही लोग है जिन्होंने इस घटना को अंजाम दिया और इसके पीछे की वजह क्या रही तो तमाम सवाल उठे थे जब सल्मान खान के घर के बहार फाइरिंग की गई थी, अब उन्हीं सवालों के जवाब पुलिस इन दोनों आरोपियों से जानने की कोशिश करेगी गुजरात के भुद से गिरफतारी हुई है सागर और विक्की गुपता की मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम ने विक्की गुपता और सागर पाल के सागर पाल नाम के आरोपियों को गिरफतार गुजरात से किया है अब से कुछ दिन पहले का ही वो वीडियो सामने आया था खबर आयी थी जब सल्मान खान के घर के बहार फाइरिंग की गई थी और सुरक्षा ववस्ता बढ़ा दी गई थी तब से ही मुंबई पुलेस्टीम लगातार का रवाई में जुटी हुई थी आरोपियों की तलाश की जा रही ही थी